जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज की हमारी HP police daily mix GK की क्लास 19 आपके लिए रहने वाली है। इसमें हम top 15 plus question mix GK के डिस्कस करेंगे, जिसमें आपका हिमाचल जीके, इंडिया जीके और कुछ जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। यूनिक क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आता हूं। सो क्लास 19 है। अभी तक आपने अगर हमारे पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप उसको देख के अपने नोट्स बना सकते हैं। सो मोर देन 500 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। सो उसका क्लास 19 या पार्ट 19 आपके लिए रहेगा। सो वीडियो आपको पूरी देखनी है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सो पहला क्वेश्चन है आपके लिए, भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ऐसे कौन से महान व्यक्ति थे जिनको सबसे पहले भारत रत्न दिया गया था? तो उनका नाम था डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अब इनके नाम से काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं, वो मैं आपको साथ साथ में बताता हूँ। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो थे ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति बने थे। ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति बने थे और उपराष्ट्रपति बने थे और पहले ये राज्यसभा के अध्यक्ष बने थे। आपको पता ही है कि उपराष्ट्रपति जो होता है वही हमारा राज्यसभा का भी अध्यक्ष होता है। तो भारत के पहले राज्यसभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और साथ में पहले उपराष्ट्रपति थे। दूसरा फैक्ट ये है कि ये दूसरे नंबर के हमारे राष्ट्रपति बने हैं। पहली बार ये उपराष्ट्रपति बने थे और दूसरे बार जो हैं ये भारत के राष्ट्रपति भी बने हैं। और 5 सितंबर को इन्हीं के नाम के ऊपर जो है वो टीचर्स डे मनाया जाता है। टीचर्स डे जो है वो इन्हीं के नाम के ऊपर जो है वो 5 सितंबर को पूरे भारत में मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है, भारत में राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के जो राज्य हैं अभी जो हैं वर्तमान में वो हम वो हमारे 28 राज्य हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर जो है वो हमारा टूट गया है। सो हम उनके राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं उनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। वर्तमान के राष्ट्रपति हैं श्री रामनाथ कोविंद और हिमाचल के राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट वन है, किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज़ कहा जाता है? तो रेगिस्तान का जहाज़ जो है ये ऊंट को कहा जाता है। और Army से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, जय जवान जय किसान किस महान व्यक्ति द्वारा दिया गया है? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था। तो लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा ये दिया गया था। नेक्स्ट वन है, शरीर का वह कौन सा अंग जो कभी विश्राम नहीं करता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा अंग है जो कभी भी विश्राम नहीं करता है? तो वो है हमारा हृदय, मतलब कि हार्ट। एक मिनट में ये बहत्तर बार धड़कता है और ये बहत्तर टाइम्स जो ये सेवेंटी टू टाइम्स जो ये मूव करता है या फिर धड़कता है? तो ये होता है नॉर्मल ह्यूमन बीइंग में, मतलब कि जो आ, हमारा वयस्क ह्यूमन है, वयस्क आदमी है, उसमें ये बहत्तर बार पड़ता धड़कता है। और जो छोटे बच्चे होते हैं नवजात शिशु, उसमें एक मिनट में ये डेढ़ सौ बार, ये वन फिफ्टी टाइम्स ये धड़कता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट वन है, शिमला का पहला पक्का मकान किसने बनाया था? हिमाचल जीके से आ गया क्वेश्चन ये। तो शिमला का पहला पक्का मकान जो है ये किसने बनाया था? ये बनाया गया था मेजर कैनेडी के द्वारा, और उस हाउस का नाम रखा गया था कैनेडी हाउस, और ये हाउस बनाया गया था 1822 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। शिमला का पल पहला पक्का मकान, या फिर हम बोल सकते हैं कि हिमाचल का ही पहला पक्का मकान जो है ये शिमला में मेजर कैनेडी कैनेडी हाउस बनाया गया था, जिसे 1822 ईस्वी में बनाया गया। नेक्स्ट वन है, किस वर्ष प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा हिमाचल में रोहतांग सुरंग का शिलान्यास किया गया था? यहाँ पे उद्घाटन की बात नहीं की गई है, सिर्फ और सिर्फ शिलान्यास की बात की गई है। मतलब कब प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा जो है वो यहाँ पे उसकी उसकी बनाने की शुरुआत की गई थी। तो 26 जनवरी 2002 को इसका शिलान्यास किया गया था श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अटल सुरंग स्टार्ट कर दी गई है, उसका उद्घाटन कर दिया गया है, तो उसकी जो फिक्स डेट थी वो कौन सी थी, मतलब किस दिन उसका उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट वन है, महाभारत के काल में Kangra की स्थापना किसने की थी? तो कई बार इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये आपका काफ़ी बार एग्ज़ाम में पूछा जा, जाता है। हर बार जो है एच पी एस एस सी के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के, उसमें हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि Kangra की स्थापना किसने की। तो सुशर्मा चंद के द्वारा जो है ये Kangra की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट वन है, Kangra स्थित गग्गल हवाई अड्डा कब बनाया गया था? तो Kangra का जो गग्गल हवाई अड्डा है ये हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा हवाई अड्डा है। अभी तक हमारे तीन हवाई अड्डे हैं हिमाचल में और चौथा जो है वो डिस्ट्रिक्ट मंडी में बनने जा रहा है। पहला सबसे बड़ा है हमारा गग्गल हवाई अड्डा जो पड़ता है डिस्ट्रिक्ट Kangra में। दूसरे नंबर पे आता है हमारा जुब्बल हट्टी और तीसरे नंबर पे हमारा आता है भुंतर जो हमारा कुल्लू में है। तो गग्गल हवाई अड्डा जो है ये 20 दिसंबर 1989 को जो है ये बनाया गया था। 1989 से अब मेरे को एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद है, वो मैं आपको बता देता। 1989 को जो है वो दलाई लामा को दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार शांति या फिर पीस के लिए दिया गया था। तो शांति के लिए दलाई लामा को नोबेल पुरस्कार मिला है 1989 को, पीस के लिए मिला है। और उनका जो पूरा नाम है दलाई लामा का, दलाई लामा जो हैं ये चौदहवें इनके गुरु हैं, फोर्टीन्थ गुरु हैं उनके जो भी तिब्बती हैं और इनका जो पूरा नाम है वो है तेंजिन ग्यात्सो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल का कविराज किसे जाना जाता है? तो हिमाचल का कविराज जो है वो हम जानते हैं पंडित पदम देव को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, कविराज के नाम से जो है वो पंडित पदम देव को जाना जाता है और हिमाचल के निर्माता के नाम से जो है वो आचार्य देवव्रत को जानते हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश पुलिस प्रशिक्षण केंद्र किस जिले में स्थित है? तो Himachal Pradesh police training centre जो है, मतलब कि पीटीसी, एचपी पीटीसी जो है, पुलिस ट्रेनिंग सेंटर जो है ये हमारा स्थित है Kangra के ड्रो में। Kangra हमारा ज़िला है और Kangra के ड्रो में ये पड़ता है और इसकी स्थापना या एस्टेब्लिशमेंट हुई थी जुलाई उन्नीस सौ पचानवे में। और Palampur के आसपास जितने भी मुख्य स्थल हैं, चाहे वो आपकी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हो या फिर वो आपका पुलिस ट्रेनिंग सेंटर हो, तो ये सारा का सारा जो है उस टाइम के मुख्यमंत्री रहे थे शांता कुमार, उन्हीं की ये मुख्य देन है। नेक्स्ट वन है, प्रथम बार महात्मा गांधी जी ने शिमला की यात्रा कब की थी? तो शिमला की यात्रा महात्मा गांधी जी ने की थी 1921 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया जीके और हिमाचल जीके का मिक्स कॉम्बो क्वेश्चन आपके लिए रहने वाला है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के किस ज़िले में शिलाई तहसील पड़ती है? तो शिलाई तहसील जो है ये पड़ती है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में। और शिलाई तहसील इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ से निवास करते हैं दिलीप सिंह राणा। दिलीप सिंह राणा। अब ये दिलीप सिंह राणा कौन है वो मैं आपको बता देता। द ग्रेट खली का पूरा नाम है दिलीप सिंह राणा और ग्रेट खली को सभी ही जानते हैं, ऐसा कोई नहीं होगा जो उनको नहीं जानता होगा। द ग्रेट खली को, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई में हिस्सा ले चुके हैं और भारत के ऐसे पहले रेसलर रहे हैं जिन्होंने वर्ल्ड हैवीवेट चैम्पियनशिप में जो है वो हिस्सा लिया था। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में उन्होंने हिस्सा लिया था और उनका जो पूरा नाम है वो है दिलीप सिंह राणा, जो कि हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट वन है, पंचतंत्र के लेखक कौन हैं? तो पंचतंत्र जो एक बुक है वो लिखी गई है विष्णु शर्मा जी के द्वारा। लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का, शुक्र के कितने उपग्रह हैं? मतलब कि वीनस के कितने उपग्रह हैं? तो वीनस के जो हैं शुक्र के वो कोई भी उपग्रह नहीं है, मतलब जीरो उपग्रह शुक्र के होते हैं। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, HP G के नोट्स, इंडिया जी के नोट्स और साथ में जॉब अलर्ट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर आपके सामने जो नंबर फ्लैश हो रहा है वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं।
सो वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्दी ही हमारा लास्ट पार्ट जो है HP police daily mix GK का पार्ट ट्वेंटी या क्लास ट्वेंटी जो है वो आपके लिए मैं लेके आऊँगा। सो आपको साथ साथ में इसके जो हैं वो नोट्स बनाते रहना है। सो मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।